तो आज के ब्लॉग में हम आपको ले जाएंगे प्राचिन शीम मंदिर धर्मपूर धर्मपूर चंडिगर से एरांड 50 किलो मेटर है तो 50 किलो मेटर तक हम राइट करेंगे पर मोटो ब्लॉग नहीं करेंगे आपको शीम मंदिर के दर्शन करवाएंगे और एक छोटा सा ब्लॉग है यह और इसको जुरूर प्यार किया तो नीचे रेच अइक आइकन आ रहा है उसको प्रेस कीजिए और चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को जुरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नाठीफिकेशन आपको मिलती रहे तो गाईज चलते हैं अब धर्मपूर पर धर् करके अपना थोड़ा सा जो मेगी मुगी जंक फूट प्यारा होते हैं यह चीज इंजॉय करके हम आ जाएंगे बापीश इंडी गड़ आज की ब्लॉग में बसीत रही है आप जूरूर प्यार की दीजिएगा इस ब्लॉग को कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो देख रहे हो कितना ही प्यारा लग रहा है एक नमबर तो यह हम पहुंच चुके हैं प्राचीन शी मंदिल चलते हैं अंदर कर दो कर दो दो अजय है। तो गर्मी बहुत जादा हो रही थी तो मैंने सोचा कि रुटके शुबर कैम जूस पिया जाए वह बाइक लगी हुई है अब यहां भी बना रहे है जूस तो वीडियो एंड करने से पहले में एक छोड़ी सी बात कहना चाहूंगा जो भी अपने भाई या ट्रेवलर जो भी बाहर से ट्रेवल के लिए आ रहे हैं यह माचल प्रदेश में तो गाइज कहना चाहूंगा मौन सुन के चलते आपको यह सब चीजें अभी एवाइड करनी चाहिए आप जो ट्रेवल प्लान है उसको अब भाद में भी पूरा कर सकते हो क्योंकि पारिशें बहुत जादा हो रही है तो जिसकारण लैंड हो रहे हैं जगा जगा अगर आप घुमने आ भी रहे हैं तो प्लीज सेफली घुमिए क्योंकि ट्रेकिंट्रोकिंग पर एवाइडी कीजिए आजकल जाना बादल फटने की वज़़े से काफी नुकसान हो रहा है और काफी से लोग आपने देखा ट्रेश्डियां भी काफ इड़े